जय हिंद प्यारे बच्चों। तो आज की हमारी क्लास है one word substitution के ऊपर। 25 क्वेश्चंस, 4 ऑप्शन, 25 into 4 is equal to 100 one word substitution. 25 question है लेकिन 100 one word substitution तैयार होंगे आज के, और एक एक वर्ड जो है आपके एग्जाम ओरिएंटेड डाला गया है। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। ओके लेट्स स्टार्ट। क्वेश्चन के आते ही अपना आंसर मैच कर लीजिए और उसके बाद फिर उसका सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। A person who completely abstains from alcohol, एक ऐसा व्यक्ति जो अपने आप को अल्कोहल से दूर रखता है, तो उस व्यक्ति को क्या कहते हैं? देखिए that person is called teetotaler. Explanation के टाइम मैं और भी आपको बातें बताऊंगा तो उनको भी ध्यान से सुनते रहना। टीटोटलर वो व्यक्ति होता है जो कोई अल्कोहल ड्रग्स नहीं लेता है, लेकिन इसके अलावा एक और वर्ड भी यूज करते हैं हम लोग, सोबर। सोबर का मतलब भी यही होता है, यानी कि सोबर भी इसी यही इसीलिए यूज होता है। लेकिन अब बात आती है कि सर फिर इन दोनों में से हमने सोबर को क्यों नहीं लिया? तो देखिए वहां पर इसने क्या कहा, कंप्लीटली एब्सटेन फ्रॉम अल्कोहल। ठीक है, जो अल्कोहल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करता, बस इतना सा माइनर सा डिफरेंस होता है जिसकी वजह से इसका ये आंसर चला जाता है। ठीक है, तो ये अल्कोहल के लिए जो स्पेशली यूज होता है वो टी टोटलर होता है। ठीक है, T double E T O T A double L E R. ठीक है, स्पेलिंग एरर में ध्यान रखना, ये डबल एल होता है इसमें। ठीक है, ये ड्रग्स वगैरह बाकी के लिए भी यूज हो जाता है। तो सिंपल एंड सोबर, सोबर वहां भी उस सेंस में भी यूज होता है दोस्तों। जब सोबर का मतलब होता है कि यार ये बंदा तो बड़ा सोबर है, इसका मतलब इसके अंदर सिंप्लिसिटी है, तो उस सेंस में भी यूज होता है। अगर आप सपोज करिए आप अल्कोहल लेते हैं लेकिन वैसे आप बहुत सिंपल हैं, साधारण हैं, तो आपको उस समय पर टी टोटलर नहीं बोला जाएगा। तो इसीलिए ये सिंप्लिसिटी की सेंस में भी यूज होता है। तो जब ऐसे ऑप्शन आते हैं तो फिर थोड़ा तंग हो जाते हैं हम लोग, आते हुए भी फंस जाते हैं। तो इसका आंसर जो होगा दैट इज टी टोटलर। तो मैंने इसीलिए सोबर भी एक्सप्लेन कर दिया आपको। ठीक, फिर आता है इसमें कैनल। कैनल क्या होता है? A place for dogs, a place for dogs, यानी कि जहां पर कुत्तों को रखा जाता है उसे कहते हैं हम लोग कैनल। स्टाई, ये कई बार आपसे पूछा गया है, इसे कहते हैं अ प्लेस फॉर पिग्स, यानी कि जहां पर पिग्स को रखा जाता है दैट इज कॉल्ड स्टाई। ठीक है, नेक्स्ट अगला, a person who has experience of many different parts of the world, एक ऐसा व्यक्ति जिसने संसार के पूरे संसार का भ्रमण किया हो या उसको सभी जगह की नॉलेज हो, उस पर्सन को क्या कहेंगे? चलिए लेट्स स्टार्ट। अब फिर से दो ऑप्शन में आप फंसे होंगे इसमें, यूनिवर्सल और कॉस्मोपॉलिटन। देखिए यूनिवर्सल पर्सन नहीं होता, यूनिवर्सल तो आप किसी भी चीज के लिए इस्तेमाल करते हो। और वन वर्ड की सबसे अच्छी बात ये होती है कि ये स्पेशल वर्ड पूछ रहा होता है जो एग्जैक्टली उसी के लिए बना होता है, सिनोनिम्स यहाँ काम नहीं करते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर होगा दोस्तों कॉस्मोपॉलिटन। ठीक है, एमिग्रेंट, ये तो सीडीएस का पेयर उठा लो, एनडीए का पेयर उठा लो, एनडीए में होमोनिम, या आपका किसी सभी एग्जाम्स में आता है। एमिग्रेंट, ध्यान से सुनना, मैं इसको एक पिक्चर से आपको समझाता हूं। एमिग्रेंट का मतलब है वो व्यक्ति जो अपने कंट्री को छोड़कर जाता है, और इमिग्रेंट, जैसे मान लीजिए सपोज करिए इंडिया है, तो ये छोड़कर चला गया, और जो बाहर से इंडिया में आ रहा है तो इसे हम कहेंगे इमिग्रेंट। ठीक है, तो मैं साइन भी यही बना देता हूं, ये छोड़कर जाने वाला ये है और बाहर से अंदर आने वाला इमिग्रेंट। ठीक है, तो आई डोंट थिंक इसके ज्यादा अलावा तुम्हें कोई एक्सप्लेनेशन चाहिए, सबसे बेस्ट हो गया। हिंदी में इसे कहते हैं प्रवासी और इसे कहते हैं अप्रवासी। अप्रवासी मतलब जो बाहर से आके रहने वाला है। सपोज करो कोई न्यूयॉर्क से, यूएसए से आके इंडिया में रह रहा है, तो वो आई से इमिग्रेंट और ये वाला होगा ई से एमिग्रेंट। ठीक है, तो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा दोनों क्या है। ठीक है, next, dead body of an animal, किसी जानवर की डेड बॉडी को क्या कहते हैं? स्टार्ट। एनिमल की डेड बॉडी को कहा जाता है कैरकस। वहीं पर अगर आपसे पूछे कि इंसान की डेड बॉडी, तो मैं यहां पर लिख देता हूं ह्यूमन बींग्स। तो इंसानों की डेड बॉडी को कहा जाता है कॉप्स। ठीक है जी। हार्बर, हार्बर कौन सी जगह होती है? बहुत ज्यादा पूछता है आपसे, हार्बर और हैंगर इन दोनों में डिफरेंस। तो ये होता है अ प्लेस फॉर एरोप्लेन्स, जहां पर एरोप्लेन खड़े किए जाते हैं। ठीक है जी। आप कहेंगे सर एयरपोर्ट नहीं बच्चों, एयरपोर्ट पे पैसेंजर्स रहते हैं। ठीक है। Harbour a place for ships, जहां पर शिप, पानी के जहाज खड़े होते हैं। तो पोर्ट क्या है? वहां पर पोर्ट पर तो लोग खड़े रहते हैं वहां पर। ठीक है। कभी-कभी आपसे पूछ लेता है डॉकयार्ड क्या होता है? Dockyard, D O C K Y A R D, dockyard. तो डॉकयार्ड को ध्यान रखना, आप इसको चाहे तो अपने नोट्स में लिख सकते हैं that a place where ships are repaired, जहां पर जहाजों को रिपेयर किया जाता है, उनकी मरम्मत की जाती है, मरम्मत की जाती है, समझिए, खड़े नहीं किया जाता, उनको रिपेयर किया जाता है, तो उसे उस जगह को कहते हैं डॉकयार्ड। कभी-कभी आपके से ये भी पूछ लेता है। ठीक है, होपफुली सब कुछ क्लियर हुआ होगा आप लोगों को अच्छे से। Next, the act of killing a whole group of people, specially a whole race, पूरी प्रजाति को खत्म कर देना, ठीक है, पूरी होल रेस, ठीक है, नरसंहार इसे हिंदी में कहते हैं। तो this is called genocide. Homicide का मतलब क्या होता है? ये कहलाएगा मर्डर ऑफ ह्यूमन बीइंग, मतलब सिंपली बोल देगा कि किसी इंसान का मर्डर। फिर यूक्सोरिसाइड क्या होता है? पत्नी की हत्या, मर्डर ऑफ वाइफ।
फीटिसाइड, अब देखिए फीटस आपने सुना होगा, फीटस होता है जो मदर्स वॉर्म में बेबी होता है उसे फीटस कहते हैं, तो उसकी हत्या हो जाएगी फीटिसाइड, क्योंकि साइड का मतलब होता है मर्डर और फीटस की हत्या फीटिसाइड, ठीक है। तो फीटस हो गया, फीटिसाइड हो गया murder of unborn, murder of unborn. तो ये समझ में आया क्या कहने का इसका मीनिंग है, मतलब जो पैदा ही ना हुआ हो। अब एक वो बेबी होता है जो पैदा हो गया है तो उसे कहते हैं नवजात, और उसकी हत्या होती है, नवजात का मतलब है ये पैदा हो चुका है, तो इसकी हत्या होती है इन्फेंटिसाइड। तो आपको समझ में आया होगा डिफरेंस कि इन्फेंटिसाइड होता है जो बेबी न्यूली बॉर्न हो चुका है, और फीटिसाइड का मतलब है जो पैदा ही नहीं हुआ, वो पैदा ही नहीं हुआ उसकी हत्या, ठीक है, जो माँ की कोख में ही जिसको मार दिया जाता है। नेक्स्ट, अगला, one who believes in many gods, एक ऐसा व्यक्ति जो अलग-अलग भगवान में विश्वास करता है, ठीक है। आपने देखा होगा हिंदू धर्म में होते हैं लोग, भगवान कृष्ण को मानते हैं, भगवान, अ, शंकर को मानते हैं, महादेव को, यानी कि, या अलग-अलग देवी देवताओं को मानते हैं। तो one who believes in many gods, अलग-अलग भगवानों में विश्वास करने वाला। तो देखिए इसका आंसर होगा पॉली। पॉली का मतलब होता है मैनी, और थीस्ट यानी कि बिलीव इन गॉड, तो ये हो जाएगा believe in more than one god, ठीक है। पॉलीगन, पॉलीगन होता है एक ऐसी पिक्चर जिसकी बहुत सारी भुजाएँ होती हैं, हैविंग मैनी साइड्स, ठीक है जी। तो एक ऐसी पिक्चर यहाँ पर बना के दिखा देता हूँ आपको, इस तरीके से मान लीजिए कुछ ऐसे, तो ये कहलाता है पॉलीगन, ठीक है। पॉलीगैमी क्या होता है? पॉलीगैमी होता है मोर देन वन मैरिज, मतलब एक से ज्यादा शादियाँ। अगर कोई व्यक्ति बहुत सारी शादियाँ करता है तो इसका मतलब वो किसमें इन्वॉल्व हुआ? पॉलीगैमी में, ठीक है। पॉलीग्लॉट क्या होता है? One who knows, who knows many languages, many languages. आपको पंजाबी आती है, आपको हिंदी आती है, आपको मराठी आती है, इंग्लिश आती है, तो आप पॉलीग्लॉट कहलाएँगे, ठीक है। लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि पॉलीग्लॉट और लिंग्विस्ट में क्या फर्क होता है। बहुत ज्यादा ये कंफ्यूजन एग्जाम में करता है, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। और आप अगर आपको समझ में ना आए, आप चाहते हैं कि मैं एक्सप्लेन करूँ, तो भी कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। अगली वीडियो में मैं जरूर समझाऊँगा आपको जब नेक्स्ट अगली वन वर्ड की आएगी, ठीक है, कमेंट देखने के बाद। बाकी आप मुझे बताइए पॉलीग्लॉट और लिंग्विस्ट में क्या फर्क होता है दोस्तों, ठीक। गवर्नमेंट बाय द रिच, अगर अंबानी जी के हाथ में सरकार आ जाए अडानी जी के हाथ में आ जाए, आप कहेंगे सर उनके हाथ में है, नहीं, अभी तो मोदी जी के हाथ में है, लेकिन अगर उन्हीं अमीर लोगों के हाथ में ही सरकार आ जाए प्रॉपरली तो उसे कहेंगे प्लूटोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी क्या होता है? ये होती है सरकार, गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स। अब ऑफिशियल से मतलब है जो हमारे ऑफिसर्स होते हैं, ठीक है, जैसे आईएएस वगैरह ये लोग, अगर इनके हाथों में सरकार आ जाए तो ये ब्यूरोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी होता है गवर्नमेंट बाय नोबल्स। अब नोबल्स का मतलब है यहाँ पर पेपर में यही देगा नोबल्स या नोबल पीपल लिख के। नोबल्स का मतलब है नोबल पीपल, तो नोबल पीपल के हाथ में अगर सरकार आ जाए तो उसे कहते हैं आपका, यानी कि इलीट क्लास के हाथ में आ जाए तो उसे कहेंगे आपका एरिस्टोक्रेसी। थियोक्रेसी, अब थियो से समझ जाइए, थियो का मतलब होता है रिलीजन, ठीक है, तो ये हो जाएगा गवर्नमेंट बाय रिलीजियस पीपल, यानी कि जितने भी साधु महात्मा हैं इन सभी के हाथ में अगर सरकार आ जाए तो उसे कहेंगे थियोक्रेसी, ठीक है। नेक्स्ट, अगला मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए बच्चों, मोनार्की क्या होता है। I will wait for your comment and please मुझे जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि एनार्की क्या होता है, क्योंकि मैंने एनार्की को बहुत ज्यादा देखा है एग्जाम में पूछा गया है, तो मोनार्की और एनार्की दोनों जरूर बताएंगे आप लोग, ठीक है। Next, that can be easily set on fire, जिसमें आसानी से आग लगाई जा सके, तो जो चीज आसानी से आग पकड़ लेती है वो क्या होगी आप बताइए। चलिए let's start. जैसा मैं आपसे बार-बार कहता हूं कि मेरे क्वेश्चन को दिखाते तुरंत पॉज कर लीजिए, आंसर लगाइए, सबका मीनिंग खुद सोचिए, नहीं आता फिर देखिए एक्सप्लेनेशन। तो जो चीज आसानी से आग पकड़ लेती है वो कहती है इनफ्लेमेबल। कई लोग कहेंगे सर फिर फ्लेमेबल क्या होता है, तो बच्चों फ्लेमेबल भी वही होता है और इनफ्लेमेबल दोनों का सेम ही मीनिंग होता है, ठीक है, ये ना सोचें एक दूसरे के ऑपोजिट है। इनकम्बिस्टिबल होता है जो चीज आग नहीं पकड़ती, that does not catch fire, ये होता है इसका उल्टा, ठीक है। हाँ, इसमें कंबिस्टिबल अगर आ जाए तो फिर ये कंबिस्टिबल जो होता है वो आग पकड़ लेता है, ठीक है। ऑब्सोलीट क्या होता है? आउटडेटेड, आउटडेटेड मतलब something which is not in fashion. क्या है मैंने बोला, जब मैं बोलता हूं तो अगर चाहे तो वो भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। समथिंग, तो मैंने समथिंग बोला, समथिंग तो लिख सकते हैं ना आप, something which is not in fashion या आउट ऑफ फैशन, जो चीज अब बहुत पुरानी हो गई है, आउटडेटेड हो गई है, उसे कहते हैं ऑब्सोलीट। एडिबल, एडिबल का मतलब होता है fit to be eaten, fit to be eaten, जो चीज खाने योग्य होती है। कई बच्चे कहते हैं सर हिंदी भी लिख दिया करो, आप समझिए मेरी बात को, मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको हिंदी, जब हम लैंग्वेज English पढ़ रहे हैं तो हिंदी को अवॉइड करिएगा, नहीं तो हैबिट बहुत गंदी पड़ जाएगी। हाँ, हिंदी में बोलता रहता हूँ, आप उसको सुनिएगा। अगर आपको कहीं पर दिक्कत है लिखना है तो जो मैं बोलता हूँ उसको सुन के लिख लिया करो। रिकॉर्डेड क्लास में तो सबसे अच्छा फायदा होता है। एडिबल का मतलब क्या होता है बच्चों? एडिबल का मतलब होता है fit to be eaten, Hindi में इसे कहते हैं खाने योग्य।
अरे क्या ये भोजन खाने योग्य है? यस, एडिबल। क्या ये तेल जो है ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं कुकिंग में? यस, एडिबल ऑयल मतलब खाने योग्य है। तो इसीलिए एडिबल का मतलब होता है खाने योग्य या fit to be eaten. A hater of mankind यानी कि मानवता से नफरत करने वाला। देखिए मैं हर चीज को हिंदी इंग्लिश दोनों में बोलता हूं तो इसको ध्यान से सुनिए। मानवता से नफरत करने वाला, हेटर। तो देखिए जब भी किसी वर्ड, किसी वर्ड का प्रीफिक्स जो है वो फिल होता है तो इसका मतलब होता है प्रेम, और अगर मिस होता है तो इसका मतलब होता है नफरत। तो अब उसने नफरत पूछा है तो आंसर या तो ये होगा या ये होगा, तो इसका आंसर होगा मिसनथ्रोप। और फिलंथ्रोप होता है लवर ऑफ मैनकाइंड, मानव प्रेमी। मीसोगाइनिस्ट क्या होता है? देखिए गाइन जब भी आएगा ना, गाइन, इसका मतलब महिलाओं का ही जिक्र हो रहा होगा। तो मीसोगाइनिस्ट होता है, मीसो मतलब हेटर, ऑफ गाइन मतलब विमेन, महिलाओं से नफरत करने वाला। ऐसे ही कभी-कभी पूछ लेता है गायनेकोलॉजिस्ट क्या होता है, तो गायनेकोलॉजिस्ट लॉजिस्ट स्पेशलिस्ट, तो और गाइन मतलब विमेन, तो जो महिलाओं का डॉक्टर होता है उसे कहते हैं गायनेकोलॉजिस्ट। तो मैं आपसे चाहता हूं कमेंट बॉक्स में कि आप मुझे ये बताएं कि नेफ्रोलॉजिस्ट किसका स्पेशलिस्ट होता है, नेफ्रोलॉजिस्ट एंड कार्डियोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजिस्ट। और एक और बता दें डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है, डर्मेटोलॉजिस्ट। ये देखिए अब इसका आता है ऑल्ट्रुइस्ट। यार ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल्ट्रुइस्ट का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो सेल्फलेसली काम करता है, a person who helps others selflessly, निस्वार्थ भाव से, उसे कहते हैं ऑल्ट्रुइस्ट, ठीक है। ये सेल्फलेस पर्सन होता है। तो मैंने आपको क्या-क्या पूछा है आप यहां पर देख लीजिए एक बार, अपनी दिमाग की मेमोरी को करिए जरा, rack your brain. Nephrologist, cardiologist और आपको बताना है डर्मेटोलॉजिस्ट, डर्मी कूल की ठंडक। चलिए, लैक ऑफ एनफ ब्लड। अब आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चों में आजकल ये शिकायत है खून की कमी। क्यों? क्योंकि वो चिप्स खाते हैं, कुरकुरे खाते हैं, मोमोज खाते हैं, ठीक है। तो लैक ऑफ एनफ ब्लड, खून की कमी होता है बच्चों एनीमिया, इस बीमारी का नाम है एनीमिया। इंसोम्निया क्या होता है? जिन लोगों को नींद नहीं आती है, यानी कि लैक ऑफ स्लीप, या इसे स्लीपनेस, स्लीपलेसनेस भी कह देते हैं, एक बीमारी होती है ये, ठीक है। ऐसा नहीं कि सर जिसको प्यार में नींद ना आती हो उसको नहीं, वो उसकी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम है, ठीक है। इंसोम्निया मतलब नींद ना आना, ठीक है, ये एक बीमारी होती है। एमनीशिया क्या होता है? गजनी मूवीज का बेस्ट एग्जांपल है, तो ये होता है लॉस ऑफ मेमोरी, अब भूल जाते हैं कि अभी आपने क्या किया था, ठीक है। और अफेशिया होता है कि आप बोल नहीं पाते हैं, लॉस ऑफ स्पीच।
ठीक है, जैसे मैं अभी बोल पा रहा हूँ, ठीक है, तो अगर सपोज करें एकदम से आवाज निकल जाए और मैं कुछ बोलने की कोशिश करूँ ना निकले तो हो जाएगा aphasia, loss of speech. Fear of a small enclosed place, बंद कमरे का डर। SSC, एयरफोर्स और ना जाने तमाम कितने एग्जाम, ये वर्ड वर्ड बहुत बार आ चुका है, ठीक है। स्मॉल एनक्लोज प्लेस, बंद कमरे का डर, तो इसका आंसर होता है बच्चों क्लेस्ट्रोफोबिया, ठीक है। पायरोफोबिया किसका होता है? आग का डर होता है। एक्रोफोबिया क्या होता है? हाइट का डर होता है। और हाइड्रोफोबिया तो कौन नहीं जानता, हाइड्रो मतलब वाटर, पानी से लगने वाला डर, ठीक है। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँगे आप लोग कि हम ये किसके लिए इस्तेमाल करते हैं। साइनोफोबिया, साइनोफोबिया किसके लिए इस्तेमाल होता है? Next, a writer who steals ideas from others, जो दूसरों से आइडिया विचार चुराता है। देखिए इसको ऐसे समझ लीजिए कि किसी का कंटेंट चुरा लेना। मान लीजिए एक बुक है और उस बुक का कंटेंट आपने चुरा लिया, या आप नोवेल है और उसका कंटेंट चुरा के आपने मूवी बना दी, तो यहाँ पर जो चोरी होती है साहित्य, यानी कि कंटेंट या एक तरीके से कह सकते हो यहाँ पर पैसे की चोरी नहीं होती है, ठीक है। तो आइडियाज की चोरी है ना, विचारों की, तो इसे कहते हैं, इस चोर को कहते हैं प्लेगियरिस्ट। फिलेटलिस्ट क्या होता है? फिलेटलिस्ट होता है वन हु कलेक्ट्स, जो इकट्ठा करता है, और क्या इकट्ठा करता है? वन हु कलेक्ट्स स्टैंप्स, जो स्टैंप्स इकट्ठा करता है, ठीक है, पोस्टेज स्टैंप्स जो होते हैं, पोस्ट लगती है ना। ऑप्टिमिस्ट हर बच्चा जानता है, बहुत आसान है, लिखाने की जरूरत नहीं है। तो ऑप्टिमिस्ट होता है आशावादी। मैं इसे हिंदी में इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ इसका आप एंटोनियम मुझे बताएँ। अच्छा, अगर तुम इसका सिनोनियम चाहते हो मेरे से ऑप्टिमिस्ट का, तो इसे सेंगुइन कहते हैं। सेंगुइन एक वर्ड होता है, एस ए एन लिख लो, S A N G U I N E, sanguine का मतलब होता है आशावादी। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ कि ऑप्टिमिस्ट का उल्टा क्या होता है, ठीक है जी। न्यूमिस्मैटिस्ट, न्यूमिस्मैटिस्ट होता है वन हु कलेक्ट्स, जो इकट्ठा करता है। अब क्या इकट्ठा करता है? कॉइन्स, जो कॉइन इकट्ठा करता है इसे कहते हैं न्यूमिस्मैटिस्ट, ठीक है। Next, place where wine is made, जहाँ पर शराब बनाई जाती है, तो जहाँ पर शराब बनाई जाती है उसके लिए आंसर क्या होगा? चलिए स्टार्ट करते हैं आंसर। जहाँ पर शराब बनाई जाती है उसे हम लोग कहते हैं बच्चों दैट इज ब्रेवरी। आप कहेंगे सर फिर वो ठेके पे क्या होता है? तो शेख ठेके पे बनाई नहीं जाती, ठेके पर मिलती है, ठीक है।
टेनरी, टेनरी क्या होता है? टेनरी पर बनता है, यहाँ शराब बनती है और टेनरी पे लेदर को टेन किया जाता है, तो इसका मतलब होता है आप इसमें लिख देंगे लेदर, तो आप लेदर से समझ जाएँगे कि जहाँ पर चमड़ा बनता है, ठीक है, उसे कहते हैं हम लोग टेनरी। किन यहाँ पर क्या बनती है? ब्रिक्स, ईंटें बनती हैं, भट्टा जिसे कहते हैं। और बेकरी तो हर बच्चे के जहन में है ना, भी पूछा भी बहुत कम जाता है, किसी बहुत ही वैसे एग्जाम में पूछा जाएगा लेकिन नहीं पूछा जाता। तो बेकरी पे बनता क्या है वैसे? केक और पेस्ट्री जो है वो बेकरी पे ही मिलती है आपको, ठीक है। नेक्स्ट, स्टडी ऑफ बर्ड्स, चिड़ियाओं का अध्ययन। पेट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए क्या होगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट आपने सुना होगा, तो इसमें होती है study of fossils, study of fossil fuels, है ना, फॉसिल्स का अध्ययन, जिससे आप पता चलाते हैं कि भाई हड़प्पा सिविलाइजेशन में क्या था, पुरानी सभ्यताओं में क्या था। ऑर्निटोलॉजी होता है स्टडी ऑफ बर्ड्स। एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? इंसेक्ट्स। इंसेक्ट्स का मतलब कीड़े मकोड़े। एक सेकेंड। नेक्स्ट, पेडागॉजी। देखिए पेडागॉजी क्या होता है? ये होता है टीचर्स के लिए आर्ट ऑफ टीचिंग, पढ़ाने की कला। आपको पता है ये भी एक सब्जेक्ट होता है। टीचर बनने से पहले आपको इसकी भी स्टडी करनी पड़ती है कि कैसे बच्चों को पढ़ाया जाता है, क्योंकि पढ़ाना भी हर किसी के बस की नहीं है, वो भी एक कला होती है, सामने वाले के मन की बात जान लेना, तो वो एक, वो सब कुछ मतलब बिहेवियर, बहुत सारी चीजें इसमें होता है। तो पेडागॉजी होता है आर्ट ऑफ टीचिंग, ठीक है। Next, study of population. Population के ऊपर इसे हिंदी में कहते हैं जनगणना, ठीक है। जैसे 2011 में हुई थी, फिर कोविड में होनी थी लेकिन वो नहीं हो पाई, बाद में हुई। तो पॉपुलेशन यानी कि डेमोग्राफी कहलाता है इसे, है ना, जनगणना। अब आता है कैलीग्राफी। कैलीग्राफी होता है आर्ट ऑफ ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग, तो उसे सुंदर लिखने की कला को कहते हैं। और कार्टोग्राफी में होता है आर्ट ऑफ ड्राइंग मैप्स, या ये कह सकते हैं नक्शे बनाने की कला। ऑटोबायोग्राफी और मैं बायोग्राफी में अंतर समझा देता हूं, बहुत आसान है, लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए बायोग्राफी होता है किसी दूसरे की लाइफ के बारे में लिखना, दूसरे की, और ऑटो का मतलब होता है सेल्फ। तो जब अपनी जीवनी लिखते हैं आप तो उसे कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। ये बहुत आसान लर्न हो गया आज के बाद आपको, ऑटो मतलब सेल्फ बस, और बायोग्राफी आएगा तो रिटर्न प्रोफाइल अबाउट अदर, दूसरे व्यक्ति की, ठीक है। तो ये होता है बायोग्राफी और ऑटोबायोग्राफी में डिफरेंस।
The house of an Eskimo, Eskimo के घर को क्या कहते हैं? तो ये तो बर्फ का मकान पूछ रहा है आपसे, ठीक है, एस्किमो उसी में रहते हैं, तो ये कहलाता है इग्लू। हैमलेट क्या होता है? A group of houses, a group of houses specially in a village. ये एक वो भी है, नोवेल भी है, ठीक है। बहुत सारे गांवों में घर का एक गुच्छा, उसे कहते हैं हैमलेट। एपियरी, एपियरी में कौन रहते हैं? अ प्लेस फॉर बीज, मधुमक्खी पालन जहाँ पर होता है। और एवियरी में होता है अ प्लेस फॉर बर्ड्स, चिड़ियाओं का भी होता है, ठीक है, अ प्लेस फॉर बर्ड्स, ठीक है, जहाँ पर चिड़ियाओं का पालन किया जाता है। Next, a doctor who specialises in diseases of the ears, जो कानों का स्पेशलिस्ट होता है उसे क्या कहते हैं बताइए। चारों दिए हैं कमेंट बॉक्स में, क्या होगा? देखिए न्यूमिस्मेटिक्स तो मैं नहीं लिखूँगा, अभी बताया था, बताओ क्या हुआ था, थोड़ी देर पहले बताया था मैंने अभी। वन हु कलेक्ट्स कॉइन, ठीक है। राइनोलॉजिस्ट, राइनो से याद कर लेना गेंडा, ठीक है, तो ये होता है नोज का स्पेशलिस्ट। और पैथोलॉजिस्ट अभी बताता हूं, इसका आंसर ईयर्स का है ऑटोलॉजिस्ट, ठीक है। पैथोलॉजिस्ट, देखिए आपने पैथोलॉजी लैब सुना होगा, तो इसमें होता है one who makes, one who makes study of diseases, ठीक है, जो बीमारी को पहचानता है, ठीक है, कि भैया वन हु रिकॉग्नाइज डिजीजेस, तो उसे कहते हैं पैथोलॉजिस्ट। पैथोलॉजिस्ट पैथोलॉजी लैब में होते हैं, तो उनका यही काम होता है कि बीमारी क्या है उसका पता करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा इससे पहले मुझे एक और बताइए कि जो ये हमारा बोन स्पेशलिस्ट होता है उसका नाम क्या है, और एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट होता है इसका नाम, बस मुझे अभी दो बता दीजिए, हड्डियों के स्पेशलिस्ट को और बच्चों के स्पेशलिस्ट को क्या कहते हैं, ठीक है। स्त्री रोग विशेषज्ञ तो मैंने गायनेकोलॉजिस्ट आपको बता दिया था। One who is neither intelligent not dull, जो बच्चा बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट नहीं होता और बहुत ज्यादा डल भी नहीं होता है, उस बच्चे को क्या कहेंगे? चलिए, मुझे पता है बहुत सारे लोगों ने एवरेज लगाया होगा, लेकिन एवरेज इसका आंसर नहीं है दोस्तों, मीडियोकर है। मैंने कहा था सिनोनिम्स में, यहाँ सिनोनिम काम नहीं करता, यहाँ एग्जैक्ट वर्ड काम करता है। एवरेज टेम्परेचर भी हो सकता है, एवरेज क्वांटिटी, एवरेज कुछ भी, लेकिन वो आपसे उस बच्चे के बारे में पूछा जिसको बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं होती और बहुत कम भी नहीं होती है, तो उसके लिए स्पेशल वर्ड बना है दैट इज मीडियोकर, ठीक है। इंटरमिटेंटली अगर कोई चीज होती है तो इसका मतलब होता है इरेगुलर, अनियमित रूप से होती है। एनार्किस्ट, थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक वन वर्ड पूछा था और उसका आंसर यहाँ पर आ गया है एनार्किस्ट।
जो आदमी अराजकता फैलाना चाहता है, ठीक है, उसे एनार्किस्ट कहते हैं। यानी कि जो लॉलेसनेस फैलाना चाहता है उसे कहते हैं एनार्किस्ट, ठीक है। One who does not want law, one who does not want law, ठीक है, जो कानून नहीं चाहता, जो चाहता है कि, या ऐसा कह सकते हो वन हु वांट्स लॉलेसनेस, जो अराजकता फैलाना चाहता है और उसको कहते हैं अराजक, एनार्किस्ट, ठीक है। To surround with armed forces, अब मान लीजिए ये कोई भी कंट्री है, सिटी है या कुछ भी है और इसको चारों तरफ से सेनाओं ने घेर लिया, तो चारों तरफ से सेनाओं के द्वारा घेर लेना, आर्म्ड फोर्सेस के द्वारा घेर लेना किसी जगह को, इसे क्या कहते हैं बताइए। देखिए पोस्थ्यूमस का मतलब होता है हैपनिंग आफ्टर डेथ, ठीक है, हैपनिंग आफ्टर डेथ। लेकिन इसको भी मैं समझाऊँगा क्योंकि आप परेशान नहीं हो जाए। आपसे तीन बातें पूछेगा, या तो पूछेगा a child born after the death of father, पिताजी की मृत्यु के बाद अगर बेबी पैदा होता है। अब आप कहेंगे सर ये कैसे, तो समझिए, सपोज करिए कोई लेडी प्रेग्नेंट है और जिस समय वो प्रेग्नेंट थी तो बच्चा उसकी कोख में था, उसी समय उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है, तो अब वो बच्चा जो है उसके, जो उसके फादर थे उनकी डेथ के बाद जन्म लेगा, तो अब कहेगा कि इसके फादर की डेथ के बाद ये जो बेबी पैदा हुआ है इसको क्या कहेंगे, तो मरणोपरांत इसे कहा जाता है। This is called happening after death, यानी कि पोस्थ्यूमस। दूसरा, सपोज करिए कोई सोल्जर शहीद हो जाता है और उसको अवार्ड मिलता है शहीद होने के बाद, तो मुझे किसी ऐसे शहीद का नाम बताइए भारत के इतिहास में जिसको मरणोपरांत अवार्ड मिला हो, ठीक है, नीचे लिख के लिखना कमेंट बॉक्स में, ठीक। तीसरा, किसी राइटर के मरने के बाद उसकी जो बुक है वो पब्लिश होती है तो वो भी पोस्थ्यूमस ही कहलाती है, ठीक है। अब आ जाइए, सीज का मतलब है किसी चीज को जब्त करना, कॉन्फिस्केट, जैसे कोकीन, हीरोइन, है ना, ये सब कुछ सीज कर लेते हैं, ठीक है, पुलिस वाले। सीज, ये सीज फायर होता है विराम, युद्ध विराम, स्टॉप, रोक लगाना। बिसीज, बिसीज मतलब होता है चारों तरफ से किसी चीज को घेर लेना, तो ये तो होमोनियम में भी काम आ जाएगा, सीज, सीज एंड बिसीज में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। Present in all places at all times, यानी कि जो सभी जगह पर प्रेजेंट हो, तो जो सभी जगह पर प्रेजेंट हो तो उसे कहेंगे ओमनी प्रेजेंट। ओमनिशिएंट क्या होता है, देखिए मैं इसको सिंपल समझा देता हूँ कि बहुत आसान है। ओमनिशिएंट को ऐसे ले लीजिए, नॉलेज, यानी कि one who has the knowledge of everything. इसे हिंदी में लिख सकते हैं, लिख लीजिए सर्वज्ञानी, मतलब जिसको सभी चीज का ज्ञान हो। और ओमनीपोटेंट होता है ऑल पावरफुल, यानी कि सर्वशक्तिमान। तभी तो हम कहते हैं God is omniscient, omnipotent and omnipresent, ठीक है। ओमनीवोरस होता है वन हु ईट्स एवरीथिंग, जो कुछ भी मिले सब कुछ खा जाए। हिंदी में शायद माइट भी शायद नरभक्षी, आई डोंट नो कंप्लीटली, मुझे नहीं पता पूरा, पर जो भी है हिंदी में शायद यही कहते हैं, बाकी आप बताना क्या है। तो ओमनीवोर्स यही कहते हैं जो सब कुछ खाता है, मांस भी खाता है और हर्बीवोर भी है, तो दोनों चीजें इसमें आ जाती हैं, ठीक है। ओमनी का यही मतलब होता है, ठीक। A person who is blindly devoted to an idea, देखिए ये बढ़िया वर्ड है, ये पूछा आपसे कि एक व्यक्ति जो किसी चीज को लेकर ब्लाइंडली, अंधभक्त नहीं सुना आपने, अंधी भक्ति, मतलब देखिए डिवोशन अच्छी चीज है, बट ब्लाइंडली डिवोट होना, अंधी भक्ति, कुछ सोचना ही ना, सही और गलत सब भूल जाए, तो उसे कहते हैं, उस व्यक्ति को क्या कहेंगे, अंधभक्त को एक तरीके से उसे कहें, किसी भी आइडिया के लिए, किसी भी पॉइंट के लिए वो ब्लाइंडली डिवोट हो जाए तो उसे कहते हैं शॉविनिस्ट। क्या पढ़ेंगे, शॉविनिस्ट। फैटलिस्ट होता है one who believes, one who believes in fate, भाग्य में विश्वास करने वाला, हिंदी में आप इसे लिख सकते हैं भाग्यवादी, भाग्य में विश्वास करने वाला। डेबोनायर जो होता है वो फुकरा होता है हिंदी में, और इंग्लिश में कहते हैं जो बहुत ही बन ठन के रहता है, स्टाइलिश, ठीक है। और इम्पोस्टर जो बंदा होता है वो फ्रॉड होता है, ठीक है, ढोंगी पाखंडी जो व्यक्ति होता है, ठीक है, डिसऑनेस्ट पर्सन, इसे कहते हैं इम्पोस्टर, ठीक है, या रॉग, ठीक है, ये होता है ढोंगी पाखंडी आदमी, ठीक। Next, the flowers of a particular region, किसी पर्टिकुलर रीजन के जो फूल होते हैं उसे कहा क्या जाता है, उसे कहा जाता है फ्लोरा, ठीक है। फौना किसी पर्टिकुलर रीजन के एनिमल्स, तो आपने बचपन में भी सुना होगा फ्लोरा एंड फौना। लूनर किससे रिलेटेड होता है, मून, तभी तो लूनर एक्लिप्स बनता है, चंद्र ग्रहण। फैटल क्या होता है, देखिए फैटलिस्ट भाग्य में विश्वास करने वाला होता है, और फैटल होता है घातक, डेडली। कभी आप दोनों को सेम समझ लें, ठीक है, अलग अलग है। अगर कोई डिजीज फैटल है तो सीधा मृत्यु तक ले जाके छोड़ती है, तो फैटल का मतलब है रिजल्ट इन डेथ, ठीक है, रिजल्ट इन डेथ। अगर कभी ये पूछे ना आपसे that something that results in death, तो फैटल लगाना वहां पर, घातक, इतना घातक। अगर डेंजरस भी ऑप्शन में हो तो छोड़ देना, यही लगाना इसका फैटल आंसर, ठीक है।
Next, animals that lives in group, मतलब जो झुंड में रहते हैं, ठीक है, जैसे हाथी झुंड में रहते हैं, तो इसे ये नहीं कहते हैं, इसको कहते हैं ग्रेगेरियस, ठीक है। अब कहते हैं सर आप तो बताया है आपने कि ये तो सोशिएबल होता है, हाँ मैंने नहीं मना किया, सिनोनिम्स में आप कह सकते हैं कि जो लोग सोशिएबल मिलनसार टाइप के होते हैं वो ग्रेगेरियस पीपल होते हैं, बट एक्चुअल में ये ग्रेगेरियस उन एनिमल्स के लिए भी आता है, या स्पेशली तो वहीं आता है जो झुंड में रहने वाले होते हैं। अब जो झुंड में रहेगा, ग्रुप में रहेगा तो सोशलेबल भी होगा, तो पर्सन को इस सेंस में ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि इन वर्ड्स की डीप स्टडी आपको पता होना चाहिए, नॉलेज, तो तभी रटने से बचते हैं ये, नहीं तो वन वर्ड में फंस जाते हैं बहुत ज्यादा। गलीबल क्या होता है? गलीबल होता है बहुत ही सिंपल बंदा, सीधा साधा, जिसका कोई भी आसानी से मूर्ख बना सकता है। और फास्टिडियस होता है that can not be pleased, जिसको that can not be pleased, जिसको शांत नहीं किया जा सकता। अब शांत मतलब जो बड़ा ही चूजी टाइप का होता है, ये ये ले लो, वो दे दो, ये दे दो, ये नहीं, ये अच्छा, ये अच्छा, कुछ होते हैं अरे नहीं जो मिल गया भाई ठीक है, बट ये बड़ा फास्टिडियस फिनिकी टाइप का बंदा, choosy, very selective in manner, बहुत ज्यादा सेलेक्टिव टाइप का होता है, इसीलिए इसको शांत नहीं कर सकते फास्टिडियस को, ठीक है। होर्ड, होर्ड का मतलब बताइए क्या होता है? एक होर्डिंग तो होती है जो कैंपेनिंग होती है, इसका मतलब होता है किसी चीज को सीक्रेटली, जैसे सोने हीरा जवाहरात जो होते हैं, इनको क्या करना, क्या कहते हैं उस चीज को, यानी कि स्टोर करके रखना, ठीक है। तो स्टोर सीक्रेटली, चोरी चुपके से, जैसे पुराने समय पर होती थी, ठीक है, तो ये कहलाता है hoard. Next, scientific study of elections. अब इलेक्शंस आ रहे हैं तो देखिए इलेक्शन ओपिनियन पोल पर अध्ययन होता है, तो उसे कहते हैं हम लोग, इसका स्पेलिंग एरर भी पूछ लेता है, सेफोलॉजी, पी साइलेंट रहेगा, सेफोलॉजी, ठीक है। पैथोलॉजी नहीं बताऊंगा, अभी बताया था, पैथोलॉजी का मतलब होता है बीमारी को पहचानना, पैथोलॉजिस्ट वहीं से बना है। एपियरी करा दिया है, बताओ क्या होता है, जल्दी बताओ फटाफट। अब बर्ड्स मत बोल देना, वो एवियरी था, ये है बीज, मधुमक्खियां। फिलोलॉजी, फिलोलॉजी होता है, फिल मतलब लव, ठीक है, तो लव, लवर ऑफ नॉलेज, ठीक है, जिसको ज्ञान से प्रेम हो, ठीक है, जिसको नॉलेज से प्रेम हो, उसे कहते हैं फिलोलॉजी। चलिए नेक्स्ट, अगला लिखिए, एक सेकंड में थोड़ा सा पानी, चलो बाद में देखते हैं।
Hard working and diligent, एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज्यादा क्या हो, मेहनती हो, उसे क्या कहेंगे? देखिए उसे हम लोग कहेंगे बच्चों, आ, सबसे पहले ये ले लीजिए आंसर सेडुलस, जिसे आप इंडस्ट्रियस भी कहते हैं, मेहनती भी कहते हैं, ठीक है, डिलीजेंट वहां रखी दिया उसने। अब आता है सीडेड। सीडेड जो जॉब होती है दिस इज कॉल्ड बोरिंग, ठीक है। ओसिस, ओसिस क्या होता है? ये रेगिस्तान में, आपको ऐसे समझाता हूं, रेगिस्तान में जो हरी भरी भूमि होती है ना, कहीं कहीं पे देखा होगा ग्रीन एरिया, ग्रीन लैंड होता है, तो वो कहलाता है ओसिस। तो ग्रीन एरिया या लैंड, लैंड इन डेजर्ट, ठीक है दोस्तों। और सेडिशियस क्या होता है? सेडिशन जो होता है वो विद्रोह होता है, तो सेडिशियस यानी कि एक तरीके से रिबेल, ठीक है, रिबेलियन, विद्रोह, ठीक है, प्रोटेस्ट अगेंस्ट समथिंग, तो इसे कहते हैं सेडिशियस, ठीक। एंड लास्ट है हमारे पास that can not, that which can be believed. हाँ जी, that which can be, that which can be believed, जिसको आसानी से, जिस पर आस-, जिस, sorry, that which can be believed, जिस पर आसानी से विश्वास किया जा सके। अब मान लीजिए आपने मुझे कोई ऐसी स्टोरी सुनाई जिस पर मैं आसानी से विश्वास कर सकता हूं, तो इसे मैं क्या कहूंगा? इसे मैं कहूंगा दैट इज क्रेडिबल। अगर वो विश्वास करने लायक नहीं है तो वो कहलाएगा इनक्रेडिबल, ठीक है। इनक्रेडिबल का मतलब that can not be believed. Exam में कई बार इनक्रेडिबल भी पूछता है, ठीक है। गलीबल सीधा साधा, भोला भाला, क्रेडुलस या नाइव, ये आपको मैं पहले बता चुका हूं शायद, ठीक है। और कैनिबल क्या होता है? मीट ईटर, या ऐसे कह दो one who eats human flesh, जो इंसान का मांस खाता है ना दोस्तों, उसे कहते हैं कैनिबल, ठीक है। और क्रेडिटेबल का मतलब होता है something that is fit to be given credit, तो मतलब क्रेडिटेबल वर्क, यार तुमने बहुत ही ज्यादा क्रेडिटेबल काम किया है, इसका मतलब प्रेजवर्दी, प्रशंसनीय। हिंदी में आप इसको लिख लो प्रशंसनीय या प्रेजवर्दी, इंग्लिश में मैं लिख देता हूं प्रेजवर्दी, प्रशंसनीय, that is, that can be given credit. तो क्रेडिट से याद करना इसको, है ना, क्रेडिटेबल। होपफुली ये क्लियर हुआ होगा आपको। तो कैसी लगी आपको एक्सप्लेनेशन कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। कमेंट्स जैसा मैं कहता हूं जरूर करिएगा, लाइक करें ना करें बट कमेंट्स जरूर करें। Every comment of yours is very precious for me and for my energy.
उसी की वजह से है कि मैं रात के इस समय पर भी 2.5, अभी मैं इसको हटाऊंगा तो ये आपको मिलेगा 1.25, जो कि आपको लग रहा होगा सर क्या मजाक कर रहे हो, तो मैं इसीलिए एक बार हटा के दिखाना चाहता हूँ आपको। 1.25, रात का डेढ़ बज रहा है, बारह एक समझ में आता है, डेढ़, मुझे सोते सोते तीन साढ़े तीन बज जाएंगे, एंड then फिर मॉर्निंग में शेड्यूल। तो जब शिकायतें इंसान की बहुत ज़्यादा हो तो ये सोच लें कि हर किसी की लाइफ आसान नहीं होती है, ठीक है। बस इतना कहूँगा, बहुत ज़्यादा कहने की मुझे ज़रूरत नहीं है। तो इसीलिए कमेंट जरूर करिएगा कैसी लगी आपको क्लास, कैसा लगा सेशन, ठीक है। कहने के लिए 25 क्वेश्चन थे, लेकिन प्यारे दोस्तों समय ज़्यादा इसलिए लगता है, 25 क्वेश्चन को तो नहीं तो 5-10 मिनट में ख़त्म कर दिया जाए। एक तो एक्सप्लेनेशन प्लस उसके अलावा 25 क्वेश्चन का मतलब ये 100 प्लस में चला गया है, ठीक है। तो जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, जरूर कमेंट करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा इसको। और चैनल अगर नए हैं तो चैनल पे आप तो वीडियो को पसंद किया है तो लाइक करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। अभी मुझे बहुत प्यास लगी है, चलिए खैर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मेरी तरफ से सभी बच्चों को बहुत सारा प्यार, जय हिंद।